हाई अब्रिवन वेल्कम बैक टू मैं चैनल मैं हूँ सरोज मैं अपने चैनल पर लाइफ स्टैल से लेटेर प्रोड़क का रिव्यू करती हूँ तो लेट्स केट स्टार्टिट मैं वीडियो आज मैं जिस प्रोड़क का रिव्यू लेकर आए हूँ वह है मैं एक डिटेन पैक का रिव्यू लेकर आई हूँ जो रागा प्रोफेस्टनल का डिटेन पैक है यानि टेन डिवूबल क्रीम है जो कोजिक और मिल्की गुडनेस के साथ आता है आज की वीडियो में मैं बताऊंगी डिटेन पैक क्यों लगाना चाहिए इसके क्या फायदे है साथ में आपको डेमो भी देखने को मिलेंगे इसलिए प्लीज मेरे वीडियो पर अंतक बनें रहेंगे तभी इस प्रोड़क्ट की पूरी जानकारी आपको डिटेल से मिलेगी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट करना न भूलें हम लोहों के मन में हमेशा यह कोस्तन होता है कि जब मैं संस्क्रीन यूज करती हूं तो फिर मुझे डिटेनप्एग लगाने की क्या जड़रत है लेकिन मैं यहां बता दू कि संस्क्रीन का बेसिक काम होता है आपको सन की टैनिंग से बचाना और डिटेन पेक का काम होता है फेस में फ़ी टैनिंग को हटाना संस्क्रीन आपको सन की टैनिंग से बचाता तो है पर 100% नहीं समर में थोरा बहुत स्कीन पर टैनिंग होई जाती है इसलिए दोनों ही प्रोडक्ट जरूरी है अब वीडियो में आगे बढ़ते हुए प्रोडक्ट सी डिटेल्स में जानकारी लेते हैं इस फूड़े पैकेट की कॉस्ट परती है आपको 324 रुपीज मैं इसे सेल के दोरान 296 रुपीज में परचेज की हूँ प्रोडक्ट का परचेज लिंक आपको डिस्क्रिशन बॉक्स में मिल जाएगा क्वाइन्टिटी है 72 ग्राम की इसे मेन और उमेन दोनों ही उच कर सकते हैं और यह आल टाइब के स्कीन के लिए सूटेबूल है। यह पैरक्षाइट फिडी है है हाइड्रो कीनोन फिडी है और सलफेज फिडी है तकी हिर्मा टॉलीजकली टेश्टेड है और पैर एन फिर Hai Game के हर इस्तेमाल के बाद आप महसूस कर सकते हैं कि आपका स्कीन नर्म और कोमल हो गया है इसके सारे ही इंग्रेडियंट्स आपको इस्क्रीन पर दिखाई दे रहे होंगे मिलके पॉस्टिक गुनों से भरपूर यह क्रीम ना केवल ठैन को हटाती है बलकि स्कीन को कोमलता से भ आपको क्वाइंटिटी पड़ेगी 12 ग्राम की इसके बहुत सारे इंग्रेडियंट्स के बारे में आप वीडियो में जान ही चुके होंगे लेकिन मैं आज इसके एक मैजिक इंग्रेडियंट्स की चर्चा खड़ने जा रही हूं यह है कोजी केसी यह आपकी स्कीन के जो ड जान लेते हैं जैसा कि मैं वीडियो में आगे बता चुकी हूं कि इसे मेन और उमेन दोनों यूज कर सकते हैं अब मैं दिखाती हूं कि इन्हें टैनिंग की प्रॉब्लम कहां कहां हुई है फोर हेट पर आइज के नीचे सबसे ज़्यादा हाथ में हुई है टैनिंग की प् उसके बाद अपने स्कीन पर क्लिंजिंग मिल्क का इस्तिमार करें। थोड़ी सी जादे मातरा में क्लिंजिंग मिल्क लेकर आप उसे मसाज करते हुए लगाएं। इससे क्या होगा आपके स्कीन ज़्यादा क्लीन होंगे। क्लिंजिंग मिल्क को आप अपने स्कीन से रिमूब कर दे, इससे सारे डर्ड और मेकप बाहर आ जाएंगे इसके बाद डीटेंग पैक के लिए आपका स्कीन तयार हो गया यह पर्ल के कलर का दिखाई देगा अब इस डीटेंट पैक को आप अपने पूरे फेस पर अपलाई करें आपके पास क्लिंजिंग मिल्क नहीं है तो आप इसे घर में भी तयार कर सकते हो आप हाप कप मिल्क ले ले उसमें होर्ज विस्पून आलमंड वाल्ल डाल का अच्छे तरह मिक्स कर ले इसके बाद कॉटन बॉल को डीप करके आप अपने फेस पर अपलाई कर सकते हैं मिल्क एक नेचरल क्रिंजर होता है आप वीक में एक ही बार यूज करें इसके बेस रिजल्ट के लिए आप इसे नाइट टाइम में यूज कीजिए अपने स्कीन पर 15 मिनट से जादे इस फेस पैक को न छोड़े अगर उससे जादे छोड़ेंगे तो आपके स्कीन से मौशर चला जाएगा पॉडी पार्ट पर आप 25 से 30 मिनट तक रख सकते हैं 12 मिनट के बाद इसे आपको ध्होना नहीं है बलकि हाथ गीला करके मसाज करना है गीले हातों से मसाज करना है कम से कम दो मिनट तक और गीले टॉविल से आप इसे पोच लें देखी स्कीन पर कितना अच्छा साइणिंग आ चुका है पैक को रिमूब करने के बाद इसकीन से टैनी भी चला गया है और डलनेस भी दूर गया कितना साइन कर रहा है इसकीन 12 मिनट के बाद भी ये ब्लीच ड्राइ नहीं होता है जिन लोगों को ब्लीच करना पसंद नहीं रिटेन पैक को फेश से हटाने के बाद 10 से 12 घंटे तक फेश पर कुछ ना लगाए थांक्स वर वाचिंग मैं मिलती हूँ आप से नेक्स वीडियो में नेक्स प्रोड़क के साथ तिल देन बाई और टेक क्यार